हमने लास्ट लेक्चर में ये देखा कि जो फोटो इलेक्ट्रिक इफ़ेक्ट है उसको समझने के लिए हमने एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप किया था। ओके, एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप कुछ इस तरह था कि एक क्वार्ट्ज ट्यूब था, ओके, एक ट्यूब था, इवैक्यूएटेड ट्यूब, ओके, और उसमें क्वार्ट्ज विंडो थी और हमने एक साइड में ऐसी प्लेट लगाए थे कि जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करता है। मतलब ये जो प्लेट है हमारी वो ऐसी मेटल की बनी हुई है, ऐसे मेटल से है मेड की गई कि वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो करेगा। ओके, और दूसरी साइड में भी हमने एक प्लेट लगाए थे। क्वार्ट्ज विंडो से जो है हमारी रेडिएशंस फोटो इलेक्ट्रिक मटेरियल और फोटो इलेक्ट्रिक प्लेट्स पर इंसिडेंट होते थे और ये इवैक्यूएटेड होने की वजह से यहाँ से जो इमिशन इलेक्ट्रॉन का जो इमिशन हो रहा है वो इजीली इस प्लेट को की तरफ अट्रैक्ट होता था। क्यों? क्योंकि हमने इसको एक्सटर्नली जो है पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया था और इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है वो निगेटिव होता है। ओके, और हमने यहाँ पर हमने यहाँ पर कम्यूटेटर यूज़ किया था। कम्यूटेटर कम्यूटेटर का क्या काम है कि अगर हमको इस प्लेट को अगर पॉजिटिव देना है तो पॉजिटिव टर्मिनल दे सकते हैं, निगेटिव देना है तो निगेटिव दे सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग में हमने अभी फ़िलहाल इसको पॉजिटिव दिया है ताकि वो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करे। ओके, तो इस तरह कम्यूटेटर की का कुछ सेटअप था। ओके, आ, ये अगर हम पॉजिटिव लेते हैं ये निगेटिव, ठीक है। और करंट मेजर करने के लिए हम यहाँ पर माइक्रो एमीटर लगा रहे हैं। करंट मेजर करने के लिए माइक्रो एमीटर लगा रहे हैं। माइक्रो एमीटर हम इसे माइक्रो वर्ड क्यों यूज़ कर रहे हैं? क्योंकि इसमें जो करंट मेजर होगा वो माइक्रो लेवल पर होगा, बहुत छोटा करंट होगा, माइक्रो लेवल की उसकी स्केल होंगी, इसलिए हम इसे माइक्रो एमीटर कहते हैं। ओके, बड़ा टर्मिनल पॉजिटिव होता है, छोटा टर्मिनल निगेटिव। हम पॉजिटिव ये साइड में लगा रहे हैं ताकि इलेक्ट्रॉन इसको अट्रैक्ट कर सके, तो इस तरह हमने इसको कनेक्ट किया। ओके, और ये इस तरह कर रहे हैं, इस तरह। ओके, फिर उसके बाद इन दोनों के बीच का पोटेंशियल मेजर करने के लिए हम दोनों के बीच में यहाँ पर वोल्ट मीटर भी लगाएंगे। ओके, ये वोल्ट मीटर है जो पोटेंशियल मेजर कर सके दोनों प्लेट्स के अक्रॉस में। ओके, इस तरह का हमारा सेटअप था। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम ये जो हमारा सेटअप है इसमें हम ऑब्जर्व करते हैं और इसमें पैरामीटर नोट करते हैं कि कौन-कौन से इन्वॉल्व है। पैरामीटर मतलब क्या कि हमने ये जो पोटेंशियल दिया वो कितना है, इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है, उसके बाद जो लाइट हम इंसिडेंट कर रहे हैं उसकी फ्रीक्वेंसी, उसकी इंटेंसिटी, ये सारे पैरामीटर इससे रिलेटेड है। तो वन बाय वन हम इसके इन सब के पैरामीटर के बारे में स्टडी करेंगे कि उन पर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का क्या असर पड़ता है और क्या हमको रिजल्ट देखने को मिलते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो radiation हमने लिया, ये जो सोर्स हम ले रहे हैं radiation लाइट सोर्स, ओके, इसकी हम फ्रीक्वेंसी लेते हैं, फ्रीक्वेंसी पैरामीटर हमने चूज़ किया। ओके, अब हम इस radiation की जो फ्रीक्वेंसी है वो सबसे कम रखते हैं, हम हम उसको वैरी करेंगे और एक्सपेरिमेंट को ऑब्जर्व करेंगे। ओके, तो radiation की फ्रीक्वेंसी हम सबसे कम रखते हैं, मतलब कुछ बहुत कम वाली फ्रीक्वेंसी हम radiation हम यूज़ कर रहे हैं। ओके, तो जब इस radiation की फ्रीक्वेंसी कम होती है तो हमको ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है। मतलब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को नहीं मिल रहा है, मतलब ये हम कैसा पहचान रहे हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर करंट जो है वो ज़ीरो मिल रहा है। जब यहाँ पर करंट ज़ीरो मिल रहा है मतलब इसमें से इलेक्ट्रॉन नहीं आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉन नहीं आ रहा है मतलब यहाँ से इमिशन नहीं हो रहा है, यहाँ से इमिशन नहीं हो रहा है मतलब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट शो नहीं हो रहा है, राइट। तो हमने जब लो फ्रीक्वेंसी का लाइट यूज़ किया, लो फ्रीक्वेंसी की radiation हमने इसके ऊपर इंसिडेंट किए, तो हमको कुछ भी डिफ्लेक्शन नहीं मिलता है माइक्रो एमीटर में। That means there is no current flow in the circuit. Now what we do, we increase the frequency. अब हम फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करते हैं, फ्रीक्वेंसी इंक्रीज इंक्रीज करते हैं तो हमको कुछ फ्रीक्वेंसी के लिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को नहीं मिलता है, मतलब हमको डिफ्लेक्शन नहीं मिलता है। ओके, अब एक ऐसी फ्रीक्वेंसी आती है जिस पर हमको डिफ्लेक्शन देखने को मिलता है, एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे है। अब हम हमने क्या किया, ग्रेजुअली हम फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज कर रहे हैं। Okay, gradually increase the frequency, धीरे धीरे फ्रीक्वेंसी हम इंक्रीज कर रहे हैं, फ्रीक्वेंसी धीरे धीरे इंक्रीज कर रहे हैं, तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ऐसी आई जिसको हम बोलेंगे न्यू not. Okay, एक फ्रीक्वेंसी ऐसी आई जिस पर हमको डिफ्लेक्शन देखने को मिला, तो इस फ्रीक्वेंसी को हम कहते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। इससे पहले भी हमने ये देखा है कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होती है, लेकिन हम यहाँ पर जो है फिर भी एक बार रिपीट कर रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी को हम वैरी कर रहे हैं और हम एक्सपेरिमेंटल सेटअप के थ्रू अंडरस्टैंड होने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का हमको देखने को मिल रहा है। ओके, तो जैसे ये फ्रीक्वेंसी आती है, पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी बढ़ की radiation हम इस फोटो सेंसिटिव मटेरियल पर इंसिडेंट करते हैं, यहाँ से इलेक्ट्रॉन फ्लो होना शुरू होते हैं, करंट बनता है और हमको डिफ्लेक्शन दिखता है। तो उस मिनिमम फ्रीक्वेंसी को हम थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं। ओके, इस तरह ये पहली पैरामीटर हो गया। ठीक है, अब हम दूसरा पैरामीटर देखते हैं। इस फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर हम ये जो radiation डाल रहे हैं उसकी हम इंटेंसिटी के बारे में बात करते हैं। दूसरा पैरामीटर है हमारा इंटेंसिटी ऑफ radiation. ठीक है, इंटेंसिटी ऑफ radiation. अब इंटेंसिटी का क्या फ़र्क असर पड़ता है, क्या इफेक्ट पड़ता है, वो हम देखेंगे। ओके, चलो, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इंटेंसिटी मतलब होता क्या है। अब हम जनरली देखते हैं कि अगर हमने हमारे घर में छोटा सा लाइट लगाया है तो हम बोलते हैं भाई उजाला कम है, मतलब इंटेंसिटी कम है। ओके, अब हम क्या करते हैं, एक बड़ा फोकस लगा देते हैं तो ज़्यादा उजाला हो जाता है और हम कहते हैं ज़्यादा इंटेंसिटी है। ओके, मतलब जब इंटेंसिटी बढ़ रही है तो जो radiation है वो बढ़ रहे हैं, और radiation बढ़ रहे हैं मतलब हम कहेंगे कि फोटॉन्स बढ़ रहे हैं। radiation जो है, जो भी हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation कहते हैं, जो भी हम लाइट कहते हैं, उसका दूसरा नाम फोटॉन है। ओके, फोटॉन का मतलब होता है डिस्क्रीट पैकेट ऑफ एनर्जी, मतलब छोटे-छोटे पार्टिकल्स। फोटॉन का क्या मतलब? डिस्क्रीट पैकेट ऑफ एनर्जी के आ, जो हमारा radiation होता है, फोटोन लाइट जो होता है, वो number of small small particle से मिलकर बना है। Number of infinite number of particle से मिलकर हमारा कोई भी लाइट बनता है, radiation बनते हैं, उसे हम फोटोन कहते हैं। ओके, तो जब कभी भी हम किसी भी लाइट की इंटेंसिटी इंक्रीज़ कर रहे हैं, उस radiation की इंटेंसिटी जब हम इंक्रीज़ कर रहे हैं, तो इसका ये मतलब है कि हम नंबर ऑफ फोटोन को बढ़ा रहे हैं। मतलब जो भी सोर्स हम यूज़ कर रहे हैं उसमें से नंबर ऑफ फोटोन बढ़ जा रहे हैं। ओके, तो इस तरह इंटेंसिटी का मतलब होता है। ओके, अब हम ये देखना चाहते हैं कि इंटेंसिटी का इस पर क्या इफेक्ट पड़ता है, जो हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। ओके, तो ये जो radiation हम इंसिडेंट कर रहे हैं वो हम ऐसे radiation यूज़ करेंगे जिसकी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा है। अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को ही नहीं मिलेगा। इसलिए इसमें हम कंडीशन ये डालेंगे कि इसमें जो फ्रीक्वेंसी रहेंगी, जो radiation की फ्रीक्वेंसी रहेंगी, वो ग्रेटर देन रहेंगी या इक्वल टू रहेंगी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के। क्यों? क्योंकि अगर ऐसी कंडीशन नहीं रही तो हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को ही नहीं मिलेगा और हम ये पता ही नहीं कर पाएंगे कि इंटेंसिटी का क्या इफेक्ट पड़ रहा है। क्योंकि हम अभी हम, हमारा हमारा पर्पस क्या है अभी कि हम ये देखना चाहते हैं कि इंटेंसिटी ऑफ radiation का फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे क्या फ़र्क पड़ता है। ओके, तो हमने एक ऐसी फ्रीक्वेंसी चूज़ की है कि जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर है या उससे बड़ी है। ओके, तो चलो अब हमने radiation हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मटेरियल पर जो है फोटो इलेक्ट्रिक सेंसिटिव प्लेट पर इंसिडेंट कर रहे हैं जिसकी एक लो फ्रीक्वेंसी है। ओके, सॉरी लो फ्रीक्वेंसी नहीं, लो इंटेंसिटी है। ओके, तो लो इंटेंसिटी का हमने लाइट इंसिडेंट किए तो हमको लो इंटेंसिटी का हमने लाइट इंसिडेंट किए तो हमको यहाँ पर करंट मिलता है, कुछ तो भी हमको नोट करने को मिलता है। उसके बाद फिर अब हम इसकी इंटेंसिटी बढ़ाते हैं। जैसी ही हमने इंटेंसिटी बढ़ाया वैसी ही यहाँ पर जो करंट का जो डिफ्लेक्शन हमको मिल रहा था, जो करंट की हमको यहाँ पर रीडिंग मिल रही थी वो बढ़ जाती है। फिर इंटेंसिटी और बढ़ाते हैं तो फिर करंट और बढ़ जाता है, इंटेंसिटी और बढ़ाते हैं करंट और बढ़ जाता है। मतलब ये कि जो इंटेंसिटी है वो करंट को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है।
ठीक है, हमको क्या रिजल्ट देखने को मिलता है? हमको रिजल्ट ये मिलता है कि इंटेंसिटी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट के। मतलब क्या कि इंटेंसिटी बढ़ेगी तो करंट भी बढ़ेगा। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि इंटेंसिटी जब बढ़ रही है तो नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ रहे हैं। ओके, जिस तरह मैंने आपको इससे पहले बताया यहाँ पर कि इंटेंसिटी का मतलब ये है, इंटेंसिटी का बढ़ाने का मतलब ये है कि कितने फोटॉन हम बढ़ा रहे हैं। ओके, तो नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ रहे हैं, नंबर ऑफ फोटॉन बढ़ने की वजह से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ रहे हैं। जो इमिशन हो रहा है, जो एमिशन हो रहा है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर, तो जितने ज़्यादा हम फोटॉन बढ़ाएंगे उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन का इमिशन होगा, और जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन का इमिशन होगा, जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन का इमिशन होगा उतना ही ज़्यादा करंट सर्किट में फ्लो होगा। तो उस पर से हम ये कंक्लूजन निकालते हैं कि भाई इंटेंसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट के। और जब हम इसका प्लॉट लेंगे, जब हम इसका प्लॉट लेंगे, प्लॉट क्या लेंगे हम इसका, किस तरह प्लॉट लेंगे कि हमने एक्स एक्सिस पे जो है हम यहाँ पर इंटेंसिटी करते हैं, इंटेंसिटी ऑफ लाइट, ओके, और वाई एक्सिस पे जो है तो हम करंट लेते हैं कि भाई इंटेंसिटी अगर बढ़ती है तो करंट पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो हम क्या बोल रहे हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी बढ़ेगी तो करंट बढ़ेगा। तो फिर इंटेंसिटी पहले ज़ीरो थी तो करंट भी ज़ीरो था, इंटेंसिटी को थोड़ा सा बढ़ा है करंट भी उतना ही बढ़ा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो फिर हमको फाइनली इस तरह का प्लॉट उसका हमको देखने को मिलता है। ओके, कि वो स्ट्रेट लाइन आती है कि इंटेंसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट के। ओके, तो ये दूसरा पैरामीटर इंटेंसिटी जो इफेक्ट करता है हमारे करंट पे, इस तरह हमको ये ऑब्जर्वेशन देखने को मिलता है। ओके, एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या-क्या देखा अभी फ़िलहाल। ठीक है, तो हमने जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए सेटअप देखा था वो मैंने फिर से यहाँ पर एक्सप्लेन किया। ओके, और हमारा अब हम आगे जो बढ़ रहे हैं, हम ये देखना चाहते हैं कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर हैं जिसकी वजह से फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर अलग-अलग डिपेंड करता है, कौन-कौन से पैरामीटर उस पर डिपेंड करते हैं। जैसे पहली चीज़ हमने देखी फ्रीक्वेंसी, कि फ्रीक्वेंसी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर कैसे डिपेंड करती है, क्या उसका उस पर असर पड़ता है। ओके, तो हमने थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बारे में पढ़ा। उसके बाद जो है फिर उसके रेडी intensity, radiation of intensity, intensity of radiation, इसके बारे में देखा कि इंटेंसिटी और radiation इंटेंसिटी से हमको फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे क्या असर पड़ता है, कि जैसा जैसा हम इंटेंसिटी बढ़ाते हैं वैसा वैसा हमको ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं, जिसकी मदद से हमको ज़्यादा करंट देखने को मिलता है। ओके, तो इस तरह ये दो पैरामीटर हमने देखे। आगे का हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।
उर्दू वालों का भी थोड़ा लिहाज रखते हुए कुछ अल्फाज मैं उर्दू में भी बता देता हूँ आपको कि जो इंटेंसिटी ऑफ लाइट है उसे हम नूरी शिद्दत कह सकते हैं, ओके। करंट को बरकी बार कहते हैं, ओके। और उसके बाद जो हमने फ़ोटॉन देखा, फ़ोटॉन को फ़ोटॉन ही कहते हैं, लेकिन ये जो डिस्क्रीट पैकेट ऑफ एनर्जी, इसे हम कहेंगे तवानाई के मखसूस ज़र्रे, तवानाई के मखसूस मिकदार, उसे हम फ़ोटॉन कहते हैं, ओके। उसके बाद थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को मैंने इससे पहले बताया था कि उसे दहलीज तअद्दुद कहते हैं, ओके। और हमने ये देखा कि दहलीज दहलीज तअद्दुद का फ़ोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, नूरी बरकी असर में क्या असर पड़ता है, ओके। ग्रेजुअली का मतलब धीरे धीरे, ओके, इंक्रीज बढ़ा रहे हैं, तअद्दुद को हम बढ़ा रहे हैं धीरे धीरे, तो इस तरह हमने ये देखा। कम्यूटेटर को कम्यूटेटर ही कहते हैं, ओके, उर्दू में, और radiation को हम किरणें कहते हैं, radiation को हम किरणें कहते हैं, फिर किरण कहते हैं, ओके।